गुड इवनिंग दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल AMU CLASSES के कला टेस्ट सीरीज के रात के आठ बजे के आज के इस वीडियो में। मित्रों, आप सभी लोग जो है लगे रहिएगा क्योंकि बहुत जल्दी भर्ती आने वाली है। अगर इस बीच में आपने लापरवाही की तो उसका खामियाजा आपको बहुत ज़्यादा भुगतना पड़ेगा, तो इसलिए ध्यान दीजिएगा और केयरफुली अपना जो है तैयारी जारी रखिएगा। तो चलिए क्लास शुरू करने से पहले एक बात कहना चाहूँगा कि ये डेली क्लास रात आठ बजे आपकी चलती है आपके अपने चैनल AMU CLASSES पे, और वीडियो को फुल और पूरा देखा करिए। आज हमने प्रश्न एक राजेश मिश्रा जी का दिया हुआ शामिल भी किया है और एक बहुत अच्छा प्रश्न भी आज पूछा है जिसको बिना गूगल सर्च किए आपको उत्तर देना है, और उम्मीद करता हूँ कि ईमानदारीपूर्वक आप उत्तर देंगे उसका। तो जिक्र करते हैं सबसे पहले इस वीडियो के पहले सवाल का। तो प्रश्न हमारा कह रहा है कि राजनेताओं की सर्वाधिक मूर्तियां बनाने के लिए प्रसिद्ध कलाकार हैं। राजनेताओं की सबसे अधिक मूर्तियां बनाने के लिए प्रसिद्ध कलाकार के रूप में हम किसे जानते हैं? रमेश बिष्ट को, रमेश्वर सिंह, राधाचरण बागची या राजेंद्र धवन। ठीक है, तो ये है हमारा प्रश्न पहला कि राजनेताओं की सर्वाधिक मूर्तियां बनाने के लिए प्रसिद्ध कलाकार के रूप में हम किसे जानते हैं। पहला प्रश्न का कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स उम्मीद करता हूं कि मेरे उत्तर से पहले आना शुरू हो गया होगा। तो पहले प्रश्न का उत्तर है ए, रमेश बिष्ट। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, जिक्र करते हैं दूसरे प्रश्न का। तो प्रश्न संख्या दो हमारा देखिए क्या कह रहा है। दूसरे प्रश्न का कहना है मित्रों की मूर्तिकार गयूर हसन ने कार्य किया। गयूर हसन एक मूर्तिकार के रूप में जाने जाते हैं और वो किस तरह की मूर्तियों को बनाने में माहिर कार्य करते हैं ये पूछ रहा है कि क्या वो काष्ठ की मूर्ति बनाते हैं, यानी काष्ठ में मूर्तिकार में कार्य महारत है उनका, या संगमरमर की बनाने में, या लोहा की, या पत्थर की। तो किस तरह की मूर्ति, जैसे कि बहुत सारे मूर्तिकार हैं और वो कोई वुड में जो है यानी लकड़ियों से डिजाइन बनाना पसंद करता है, कोई सीमेंट और कंक्रीट से बनाना पसंद करता है, किसी को स्टेनलेस स्टील यानी स्टील से, तो आपको पता ही होगा। तो उसी तरह से गयूर हसन साहब का जो फील्ड है मूर्ति का कार्य करने का, वो है संगमरमर का। किसका है? संगमरमर का है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे और प्रश्न संख्या तीसरे का जिक्र करेंगे हम। तीसरा प्रश्न देखिएगा, अच्छा प्रश्न है, शानदार प्रश्नों की सीरीज है। और अगर जो नए हैं बच्चे इसमें जुड़े हुए वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे विथ बेल आइकन, तभी आपको नोटिफिकेशन अपडेट होता रहेगा।
तीसरा का कहना है प्रश्न का कि अमरनाथ सहगल द्वारा रचित समकालीन मूर्ति शिल्प का शीर्षक क्या है? अमरनाथ सहगल द्वारा रचित समकालीन मूर्ति शिल्प का एक शीर्षक जो है वो क्या श्रम की विजय है, अनसुनी चीखें, यक्ष यक्षिणी या संथाल परिवार। मूर्ति शिल्प का शीर्षक पूछ रहा है अमरनाथ सहगल द्वारा रचित यानी बनाई गई मूर्ति का शीर्षक क्या है, शीर्षक उसका क्या है। ठीक है, तीसरा प्रश्न है और तीसरे प्रश्न का जो सही जवाब हमारा होगा मित्रों वो हो जाएगा बी, अनसुनी चीखें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौथे की तरफ बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न हमारा देखिएगा क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या चार हमारा कह रहा है कि अप्पू श्रृंखला किसने बनाई? अप्पू श्रृंखला, ये जो अप्पू है श्रृंखला वो किसके द्वारा बनाई गई है? अप्पू श्रृंखला अंजलि इला मेनन के द्वारा बनाई गई है, कृष्णा खन्ना के द्वारा, शांति देवे या कृष्णा रेड्डी के द्वारा। तो किस कलाकार के द्वारा बनाई गई है अप्पू श्रृंखला, ये हमारा प्रश्न संख्या चार कह रहा है मित्रों। चौथा प्रश्न है ये हमारा अप्पू श्रृंखला। ठीक है, तो चौथा प्रश्न और इसका सही जवाब होगा डी, कृष्णा रेड्डी के द्वारा। किसके द्वारा? कृष्णा रेड्डी के द्वारा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न का जिक्र करते हैं। तो पांचवें प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। जो प्रश्न हमने आपसे पूछा था, आपको याद होगा कि यही प्रश्न हमने आपसे पूछा था मित्रों, और कल का बहुत सारा जवाब, अच्छा जवाब आया था आप लोगों का कल के हमारे इस प्रश्न का। प्रश्न हमारा यही था पांचवा कि किस जगह पर भगवान बुद्ध की शयन मुद्रा में विश्व की सबसे लंबी प्रतिमा बनाई जा रही है? भगवान बुद्ध की शयन मुद्रा में विश्व की सबसे लंबी प्रतिमा बनाई जा रही है, उस जगह का नाम आपको बताना है, कौन सा जगह है? लुम्बिनी है, वाराणसी है, बोधगया या तक्षशिला, इनमें से वो कौन सा जगह है? तो ये कल का हमारा प्रश्न था कला सीरीज में, और बहुत सारे लोगों ने बहुत प्यारा प्यारा और अच्छा कमेंट्स किया था। इसके लिए आप सभी का थैंक्स तहे दिल से एएमयू टीम की तरफ से। और इस प्रश्न का सही जवाब जो था वो था सी, बोधगया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या छः का जिक्र करेंगे। छः नंबर प्रश्न देखिएगा हमारा क्या कह रहा है। छः नंबर प्रश्न का कहना है मित्रों, एलिफेंटा के त्रिमूर्ति में, यानी एलिफेंटा जो गुफा है उसमें त्रिमूर्ति है, आपको पता ही है, उसमें जो महेश मूर्ति का निर्माण हुआ है किस शताब्दी में हुआ है, ये पूछ रहा है। एलिफेंटा की त्रिमूर्ति में महेश मूर्ति का निर्माण शताब्दी काल क्या है? पांचवी शताब्दी है, छठी शताब्दी है, सातवीं शताब्दी है या नौवीं शताब्दी है? ये हमारा प्रश्न है छह नंबर। तो चाहे आप किसी भी राज्य से हों, नए जुड़ रहे हैं, कला से तैयारी है अगर आपकी कर रहे हैं, तो बेहिचक अपने प्रश्नों को, अपने कमेंट्स को टेलीग्राम से लेकर व्हाट्सएप पे कहीं भी डालिए। आपको देखने के बाद उस पर डिस्कशन जरूर किया जाएगा और बिल्कुल क्लियर किया जाएगा। तो छः नंबर प्रश्न और इसका सही जवाब हमारा जो होगा मित्रों वो हो जाएगा बी, छठवीं शताब्दी में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या सात की तरफ। और सातवां प्रश्न हमारा देखिए क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या सात, सात नंबर प्रश्न का कहना है कि पीतल खोरा में तेरह गुफाएं हैं। पीतल खोरा ये जो है यहाँ पे तेरह गुफाएं हैं, तो जिनका प्राचीन नाम भी है, यानी पीतल खोरा तो नया नाम हो गया लेकिन उसका प्राचीन नाम भी है। वो क्या पीतल महल के नाम से जाना जाता है प्राचीन नाम, पीतल गट्ठप के नाम से, कपूरगिरी के नाम से, या आपका नासिक के नाम से? किस नाम से पीतल खोरा की तेरह तेरह गुफाओं को प्राचीन नाम से जाना जाता है? यह हमारा सातवां प्रश्न। और प्रश्न संख्या सात जिसका सही जवाब आपका होता है पीतल गट्ठप। क्या है? पीतल गट्ठप, बी राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या आठ की तरफ। आठवां प्रश्न हमारा देखिएगा क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या आठ का कहना है मित्रों, किस ग्रंथ से पता चलता है कि स्त्री और पुरुष दोनों ही चित्रकार थे? स्त्री और पुरुष बोथ ऑफ ईच अदर दोनों जो है चित्रकार थे। ये किस ग्रंथ से हमें ज्ञात होता है कि मेल और फीमेल दोनों ही चित्रकार थे? गीत गोविंद से, रागमाला से, मेघदूत से या आपका महाभारत से? ठीक है, तो कौन सा ग्रंथ है जिससे पता चलता है हमें कि स्त्री और पुरुष दोनों ही जो है क्या है, चित्रकार हैं मित्रों? यह हमारा प्रश्न है आठवां, और इस प्रश्न का सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा सी, मेघदूत से पता चलता है हमें। ठीक है, किससे? मेघदूत से। आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या नौ की तरफ। नौ नंबर प्रश्न देखिएगा हमारा क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या नौ कहना है नौ नंबर प्रश्न का, सोनपुर का मेला नामक प्रसिद्ध चित्र किस कलाकार ने बनाया? सोनपुर का मेला बड़ा ही मशहूर मेला है और चित्र बना है इस पे एक प्रसिद्ध, और किस कलाकार के द्वारा बनाया गया है, ये हमारा नौ नंबर प्रश्न का पूछना है। सोनपुर का मेला बड़ा ही मशहूर मेला है सोनपुर का, और आप सभी लोग जानते भी होंगे। तो उसको बनाने वाले कलाकार क्या साहिब राम है, एस एन नंदा, सतीश रंजन या सेवक राम?
ये हमारा नौ नंबर प्रश्न का कहना है। तो फटाफट कमेंट्स बॉक्स में ड्रॉप करते जाइए अपने प्रश्नों को और आज के टेस्ट सीरीज का अंत करिए एक बेहतरीन परफॉर्मेंस के साथ। देखिए कितना है आज आपका सही। और इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डी सेवक राम, जो कि कंपनी शैली के चित्रकार थे। किस शैली के चित्रकार थे? कंपनी शैली के। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न संख्या दस की बात करेंगे। दस नंबर प्रश्न हमारा जो है वो कह रहा है, दसवां प्रश्न का कहना है मित्रों, शेषनाग पर शयन करते हुए विष्णु निम्नलिखित में से किस मंदिर की दीवार पर उत्कीर्ण है? ठीक है, शेषनाग पर शयन करते हुए विष्णु, ये एक मंदिर की दीवार पर उत्कीर्ण किया गया है, उकेरा गया है। क्या वो एलोरा की है मंदिर की दीवार? क्या वो एलिफेंटा की मंदिर की दीवार है? क्या वो जोगेश्वरी की मंदिर की दीवार है या देवगढ़ की मंदिर की दीवार है? तो कहाँ के मंदिर की दीवार है पर उत्कीर्ण किया गया है शेष नाग पर शयन करते हुए विष्णु? दस नंबर प्रश्न और इसका सही जवाब हो जाएगा डी, देवगढ़ के। किसके? देवगढ़ के। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या ग्यारह का अब हम लोग जिक्र करेंगे मित्रों। ग्यारह नंबर प्रश्न देखिए हमारा क्या कह रहा है। ग्यारह नंबर प्रश्न का कहना है कि पक्षी का पिंजरा लिए हुए तोते से बात करती यक्षी, यानी पक्षी का पिंजरा हाथ में लिए तोते से बात कर रही है एक यक्षी, यानी यक्षी ने पक्षी का पिंजरा अपने हाथ में लिया है और तोते से वार्तालाप कर रही है। ये किस शैली से हमें प्राप्त हुआ है इस तरह का? ठीक है, गांधार से, कुषाण शैली से, एलोरा में प्राप्त हुआ या मथुरा शैली से प्राप्त हुआ? तो पक्षी का पिंजरा लिए हुए तोते से बात कर रही है यक्षी, ये हमें किस शैली से प्राप्त हुआ है? ग्यारह नंबर प्रश्न का यही कहना है। तो फटाफट कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करते जाइए और लाइक शेयर जरूर करिएगा मित्रों। आपसे हमेशा कहता हूं कि आपके लाइक शेयर में कोई मेहनत नहीं है, बस एक उंगली का इशारा, उससे हमें हिम्मत मिलती है और हमें सपोर्ट मिलता है कि हाँ आप लोग हमें सपोर्ट देते हैं। तो ग्यारह नंबर प्रश्न, इसका सही जवाब हो जाएगा डी, मथुरा शैली से। कहाँ से? मथुरा शैली से। आगे बढ़ेंगे और बारह नंबर प्रश्न का जिक्र करेंगे। प्रश्न संख्या बारह देखिएगा क्या कह रहा है। बारहवें प्रश्न का कहना है कि डेफोडिल्स किसकी प्रसिद्ध कृति है? डेफोडिल्स ये एक कृति है प्रसिद्ध, क्या देवकी नंदन शर्मा की है, कृपाल सिंह शेखावत की है, भूरी सिंह शेखावत की है या ए रामचंद्रन? कौन सा समकालीन कलाकार है इसमें से जो प्रसिद्ध कृति डेफोडिल्स है उसका? ठीक है, तो मित्रों बारह नंबर प्रश्न और इसका सही जवाब हो जाएगा बी, कृपाल सिंह शेखावत का है। किसका है? कृपाल सिंह शेखावत का है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न संख्या तेरह पे चलते हैं और तेरहवें प्रश्न का कहना है हमारे कि किस समकालीन कलाकार द्वारा रचित पत्रिका ART टुडे है। ART टुडे एक रचित पत्रिका है एक समकालीन कलाकार के द्वारा। क्या उस समकालीन कलाकार का नाम विद्यारतन खजूरिया है? क्या उस समकालीन कलाकार का नाम तपन दास या जोगेन चौधरी या अवधेश मिश्रा? रचित पत्रिका का नाम ART टुडे, कलाकार का नाम आपसे पूछ रहा है। ये हमारा तेरह नंबर प्रश्न है और इसका सही जवाब है सी, जोगेन चौधरी का। किसका? जोगेन चौधरी का है। अब आगे बढ़ेंगे और हम बात करेंगे अब चौदह नंबर प्रश्न का। प्रश्न संख्या चौदह, क्या कहना है चौदहवें प्रश्न का देखिएगा। प्रश्न का कहना है कि जोगीमारा गुफा को रामायण काल में क्या कहा गया? जो जोगीमारा गुफा है इस टाइम, उसको रामायण काल में जो है कहा गया, एक और नाम से पुकारा गया। तो क्या उसे कायनात कहा गया रामायण के काल में, नियमत कहा गया रामायण के काल में, झारखंड कहा गया या कुलय कहा गया? इसमें से वो कौन सा नाम एक और रखा गया रामायण काल में जिसको अब हम जोगीमारा गुफा कहते हैं? इस समय के इतिहास में उसको जोगीमारा के नाम से जाना जाता है, लेकिन रामायण काल में उसे जिस नाम से जाना जाता था वो था झारखंड। क्या? झारखंड। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, पंद्रहवें प्रश्न का जिक्र करेंगे अब हम लोग। प्रश्न संख्या पंद्रह, ध्यानपूर्वक देखिएगा और तब उत्तर देते रहिएगा। प्रश्न का कहना है कि बादामी की कौन सी गुफा चित्रकला की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण है? जो बादामी की गुफा है वो चित्रकला की दृष्टि से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण रखती है। किस नंबर की गुफा? गुफा संख्या पाँच महत्वपूर्ण रखती है, दो, तीन या चार। तो फटाफट ड्रॉप करते जाइए आंसर, और आप कभी भी कोई प्रॉब्लम हो तो बेहिचक इस नंबर पे आप व्हाट्सअप करिए। आपको अगर कोई प्रश्न है तो व्हाट्सअप करिए, अगर आपको कोई सवाल है तो व्हाट्सअप करिए, कोई डाउट है व्हाट्सअप करिए, क्लियर किया जाएगा। बस आपको पढ़ना है और अपने सिलेक्शन को आने वाले लेना है, क्योंकि इसके बाद आपके पास चांस नहीं है, लेवल थ्री का एस्टेट लागू हो जाएगा। तो पंद्रह नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा सी तीन। सबसे महत्वपूर्ण कौन है? बादामी की गुफा संख्या तीन। सोलह नंबर प्रश्न की तरफ चलेंगे। प्रश्न संख्या सोलह देखिए क्या कह रहा है। सोलहवें प्रश्न का मित्रों कहना है कि सिगिरिया की गुफा में कितने अंतःकक्ष हैं? अंतःकक्ष सिगिरिया की गुफा में। स्टाइल बस बदल दिया है प्रश्न का और उम्मीद करता हूँ कि अच्छा लगेगा आपको। अंतः का मतलब हो गया अंदर की तरफ, तो सिगिरिया के अंतः कक्ष की संख्या कितनी है गुफा की? दो, चार, तीन या छः। तो कला स्पेशल सीरीज में आपका बेहतरीन स्पेशल क्लास चल रहा है कला का, जिसमें बेहतरीन प्रश्न चल रहे हैं और आपको सिर्फ तैयारी करना है और अपने लक्ष्य की तरफ जाना है बिना किसी बातों को ध्यान दिए हुए। और इस प्रश्न का सही जवाब होगा छः। अंतःकक्ष की संख्या सिगिरिया गुफा में छः है। और इसी से रिलेटेड एक और प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, देखिएगा, प्रश्न संख्या सत्रह है ये, और कहना है प्रश्न का कि सिगिरिया गुफा में कितने अंतःकक्ष में चित्र है। अभी थोड़ी देर पहले आपने जो पढ़ा उसमें पूछा था कि सिगिरिया गुफा में कितने अंतःकक्ष हैं, तो आपने उत्तर दिया छः। लेकिन छह अंतःकक्ष में कितने में चित्र प्राप्त हुए हैं हमें, ये हमारा दूसरा प्रश्न है इससे रिलेटेड। ठीक है, छह गुफाओं में से कितने गुफाओं में प्राप्त हुआ है हमें चित्र उसके अंतःकक्ष का? तीन, चार, पाँच या दो। ठीक है, अच्छा प्रश्न है, वेरी इंपॉर्टेंट और बेहतरीन प्रश्न है। और सत्रह नंबर प्रश्न और इसका सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा दो, यानी छह में से दो गुफाओं में हमें अंतःकक्ष के उसके चित्र प्राप्त हुए हैं। अट्ठारह नंबर प्रश्न की तरफ हम बढ़ रहे हैं और यही प्रश्न हमको राजेश मिश्रा जी के द्वारा भेजा गया था, जिसमें तीन प्रश्न उन्होंने भेजे थे, जिसका एक प्रश्न अभी मैंने लिया है, बाकी दो प्रश्न बाकी के दो वीडियो में मैं लूँगा। ठीक है, तो ये हमारे चैनल से जुड़े हुए मिस्टर राजेश मिश्रा जी के द्वारा दिया हुआ प्रश्नों में से एक है। प्रश्न है कि उत्तर वैदिक काल में किस शैली को जांगल देश कहा जाता था। प्रश्न उन्होंने जिस तरह से हमसे पूछा है उसमें हमने थोड़ा सा अपने तरीके से दूसरा कुछ पूछ लिया है, इसमें कई तरह से बदलाव हो सकता है। उत्तर वैदिक काल में किस शैली को जांगल देश कहा जाता था? मेवाड़ शैली को, मारवाड़ शैली को, बीकानेर शैली को या अलवर शैली को? तो ये बढ़िया प्रश्न है राजेश मिश्रा जी के द्वारा दिया हुआ। तो अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं कि आपको लगता है कि हमें भी प्रश्न कुछ अच्छा देना चाहिए, तो अभी मैंने थोड़ी देर पहले इस वीडियो में व्हाट्सएप नंबर डाला है, आप वहाँ अपने प्रश्न को भेज सकते हैं और भेज के आप उस उत्तर के साथ डिटेल, ताकि मैं जो है उसको एक्सप्लेन कर सकूँ, बाकी लोगों के बीच में शामिल कर सकूँ, बिल्कुल इसी तरह से। तो अठारह नंबर प्रश्न और इसका सही जवाब जो होगा वो हो जाएगा सी, बीकानेर शैली को। उत्तर वैदिक काल में जांगल देश पुकारा जाता था बीकानेर शैली को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न को देखते हैं। यह है हमारा उन्नीस नंबर प्रश्न और इस प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। घबरा के प्रश्न को देखते हैं और उत्तर में कुछ और कमेंट्स कर देते हैं। ये हमेशा कंफ्यूज करता रहता है। प्रश्न है कि रावण द्वारा कैलाश पर्वत को उठाना, रावण के द्वारा कैलाश पर्वत को उठाना, यहाँ पे चित्र का जिक्र करा है, चित्र किस गुफा में है? यहाँ पे मूर्ति की बात उसने नहीं की, मूर्ति का नहीं जिक्र है, जिक्र है चित्र का कि रावण द्वारा कैलाश पर्वत को उठाना। कई जगह आपने देखा होगा लिखा होगा कि रावण द्वारा कैलाश पर्वत को हिलाना, ठीक है। तो रावण द्वारा कैलाश पर्वत को उठाना, ये एक चित्र किस गुफा में चित्रित किया गया है? अजंता में, बाघ में, एलिफेंटा में या एलोरा में? कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ चित्र है और चित्र भी ऑप्शन के हिसाब से इसमें शामिल है, यानी इसके ऑप्शन में उसका जिक्र है। तो कभी-कभी आप लोग ये भी कहेंगे कि सर इस जगह पे भी तो इसके बारे में दिया है, दिया होगा, बिल्कुल दिया होगा, लेकिन हमें विकल्प के साथ चलना है जो हमारा मल्टीपल चॉइस ऑप्शन होगा उसके अनुसार। तो इसके अनुसार इसका जो सही जवाब होगा इसका डी होगा, एलोरा में, क्योंकि एलोरा ही ऐसी गुफा है जिसमें मूर्ति के साथ साथ चित्र भी मिले हैं। एलिफेंटा में ओनली वन सिर्फ जो है मूर्तियां ही हैं और यहाँ बात कर रहा है चित्र की, ठीक है। चलिए अब प्रश्न संख्या 20 और इसके बाद आपका सवाल आएगा और उस सवाल को बिना गूगल सर्च किए उत्तर दीजिएगा। मैं बस यही आपसे कहना चाहता हूँ, लेकिन पहले बीसवें प्रश्न का जिक्र करेंगे। प्रश्न कह रहा है इनमें से किस गुफा में कुल पांच चैत्य गुफाएं हैं? पांच चैत्य गुफाएं कुल हैं किस गुफा में? बादामी में, बाघ में, अजंता में या सिगिरिया में? कौन सी गुफा में टोटल पांच चैत्य गुफाएं शामिल हैं? ये हमारा प्रश्न है और इस प्रश्न को हमने उल्टा घुमा के पूछा है। इसका तरीका कुछ और है, हमने कुछ और तरीके से पूछ लिया है। तो चलिए आज के टेस्ट सीरीज का बीसवां प्रश्न अंत करिए, इसका आंसर देखें और देखिए कि आज कितना सही हो रहा है। उसके बाद जो प्रश्न आएगा उसका आपको जवाब देना है। तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा वो हो जाएगा सी, अजंता में। किसमें? अजंता में पांच चैत्य गुफाएं हैं। और अब आगे बढ़ते हैं। आपका प्रश्न, आपका सवाल आपके स्क्रीन पे बिल्कुल नया है, करंट है। 21 नंबर प्रश्न, ईमानदारी पूर्वक विदाउट गूगल सर्च आपको इस प्रश्न का उत्तर देना है। आपका सवाल कह रहा है, हाल ही में किस जिले में महिषमुखी चतुर्भुज मानव प्रतिमा मिली है?
नाम है महिषमुखी चतुर्भुज मानव प्रतिमा और ये हाल ही में एक ज़िले में मिली है। तो क्या वो उत्तरकाशी है जहाँ मिला है, या नैनीताल है, या मिर्ज़ापुर में मिली है, या मध्य प्रदेश में मिली है? कौन सी जगह है जहाँ पे महिषमुखी चतुर्भुज मानव मूर्ति हाल फिलहाल में उस ज़िले में मिली? यह है आपका आज का प्रश्न और इसी प्रश्न का उत्तर आपको बिल्कुल ईमानदारी पूर्वक और ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में कमेंट्स के माध्यम से देना है। एक बात और बता देना चाहता हूँ मित्रों कि जितने भी सवाल अभी तक मैं आपको पूछ रहा हूँ उन सबको मैंने इकट्ठा किया है और एक दिन एक मैराथन में उन सभी सवालों को ऐड करके एक बार पढ़ा दिया जाएगा। ठीक है, चाहे वो लंबा कितना हो वीडियो हो, वीडियो कितना हो लंबा हो, वो सब सवाल एक दिन इकट्ठा कर रहे हैं, एक ही बार इकट्ठा करके बहुत सारा एक ही बार इकट्ठा होगा जो सवाल आखिरी में पूछा जाता है और वो आपको पूछा जाएगा, वहीं पढ़ा दिया जाएगा, तो वो बाकी रन भी हो जाएगा और मुझे लगता है कि इससे आप सहमत भी होंगे। तो चलिए आज के लिए दीजिए इजाज़त, कल फिर मुलाकात होगी आपसे इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन प्रश्नों की बेहतरीन सीरीज। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार, गुड नाइट।